Hey friends, welcome back to my YouTube channel. तो गाइज़, आज के इस वीडियो में हम लोग आपके लिए लेके आए हैं जीएस का प्रैक्टिस सेट। पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम था, उसमें जो जीएस का लेवल था वो काफ़ी टफ था, ठीक है। तो अब जो आगे प्रैक्टिस सेट रहेंगे वो हम उसी हिसाब से क्रिएट करने वाले हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए और patwari lekhpal का एग्ज़ाम आप सभी का बहुत ही अच्छे से हो सके। तो इसमें जो पहला प्रश्न है वो है, भारत में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किस काल में पारित किया गया था? लॉर्ड लिटन, लॉर्ड क्ले, भगवान पर्वत, प्रभु मलाई। तो ये किया गया था लॉर्ड लिटन के समय में। लॉर्ड कर्जन के बाद भारत का वायसराय बन गया था। Lord Elgin second, Lord Clay, Bhagwan Parvat, Prabhu Malai. तो ये बने थे लॉर्ड एल्गिन सेकंड। असहयोग आंदोलन को कांग्रेस पार्टी ने अपने किस सत्र में स्वीकारा था? नागपुर, कानपुर, जयपुर, इटावा। तो ये स्वीकारा था उन्होंने नागपुर सत्र में। सोरो ऑफ बिहार के नाम से जानी जाने वाली नदी किसे कहा जाता है? कोसी, रवि, बनास, यमुना। तो जो कोसी नदी है इसे जो है जाना जाता है, इसे बिहार का शोक भी कहा जाता है, ठीक है, बिहार का शोक। भारतीय पुरातत्व के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? अलेक्जेंडर कन्नी कनिंघम, लॉर्ड क्ले, भगवान पर्वत, प्रभु मलाई। तो इन्हें जाता है, ये जाना जाता है अलेक्जेंडर कनिंघम को। म्यांमार के साथ भारत के पूर्वी हिस्से में स्थित पर्वत श्रृंखला को सामूहिक रूप से कहा जाता है पर्वाचोल, नॉर्थ ईस्ट, दक्षिणी, पूर्व, पश्चिम। तो ये कहा जाता है पर्वाचोल। निम्नलिखित में से कौन से झील खारे पानी की झील है? सांभर, डल झील, इंदिरा नहर, माही। तो ये है आपका सांभर झील। भारत में पहली जनगणना किस वर्ष की गई? अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ छिहत्तर, अठारह सौ पिचासी, अठारह सौ सतासी। तो ये की गई थी अठारह सौ बहत्तर में, ठीक है। स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या है? विवेकानंद, नरेंद्रनाथ दत्त, देवदत्त, कृष्ण दत्त। तो ऐसे प्रश्न बन रहे हैं दोस्तों। पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में भी एक प्रश्न इसी टाइप का आया था। तो ये है आपका नरेंद्रनाथ दत्त। किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? निजामुद्दीन औलिया, फिरोज शाह तुगलक, अमीर खुसरो, त्यागराज। तो ये कहा गया था निजामुद्दीन औलिया द्वारा। दुख में सब सुमिरन करे, सुख में करे न कोई, यह पंक्ति किसने कही है? सूरदास ने, तुलसीदास ने, मीराबाई ने, कबीरदास ने। तो ये पंक्ति कही गई थी कबीरदास द्वारा। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचना किस धर्म ग्रंथ की उक्ति है? रामचरितमानस, रामायण, श्रीमद् भागवत गीता, इनमें से कोई नहीं। तो ये पंक्ति है श्रीमद् भागवत गीता की। सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां थी सीधी और लंबी, चौड़ी और सीधी, चौड़ी और लंबी और छोटी और लंबी। तो वहाँ की जो गलियां थी वो थी चौड़ी और सीधी। परिषद पांचवी बौद्ध परिसर का आयोजन किसने किया था? आलोक ने, विशाल ने, हर्ष ने, राज ने। तो ये किया था हर्ष ने। प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा थी हिंदी, अंग्रेजी, फारसी, संस्कृत। तो उस समय चलती थी कौन सी भाषा? संस्कृत। भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? बिहार, तमिलनाडु, तेलंगाना, असम। तो ये तो ये स्थित है बिहार में। कलिंग शासक खारवेल ने संरक्षण दिया बौद्ध धर्म को, फारसी धर्म को, हिंदू धर्म को, जैन धर्म को। तो इन्होंने दिया था जैन धर्म, जै तो इन्होंने दिया था जैन धर्म को। डी वाला सही हो जाएगा। दिल्ली सुल्तान का शासन कब प्रारंभ हुआ था? तेरह सौ छः ईस्वी में, पंद्रह सौ छः ईस्वी में, बारह सौ छः ईस्वी में, ग्यारह सौ छः ईस्वी में। तो इनका हुआ था बारह सौ छः ईस्वी में। शिवाजी को पकड़ने के लिए औरंगजेब द्वारा किस जनरल को भेजा गया? आलिया खान, शाइस्ता खान, सबाजा, रिजवाना खान। तो इस, इसके लिए भेजा गया था शाइस्ता खान को। शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा? एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। तो इसने लूटा था दो बार। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी, भगत सिंह, दादा भाई नौरोजी, लोकमान्य तिलक ने। तो ये दिया था भगत सिंह ने। पंजाब में कृषि आंदोलन आयोजित करने के लिए लाला लाजपत राय को किस वर्ष निर्वासित करके मांडले भेजा गया? 1906 में, 1806 में, 1907 में, 1807 में।
तो गाइज़ आज की सेट में इतने ही क्वेश्चन थे। हमने आपके लिए जो patwari का एग्ज़ाम है उसके लिए सारे सेट बना के रखे हैं। उसके बीच से कुछ क्वेश्चन हमने ये सिर्फ दिखाने के लिए आपको दिए हैं। अगर आपको अच्छे लगेंगे तो ऐसे ही इसे कंटिन्यू रखेंगे, अदरवाइज इसमें जो है काफ़ी सारे चेंजेस हमें करने पड़ेंगे। तो आप लोग अपने रिव्यू ज़रूर दीजिएगा कि आपको क्वेश्चन कैसे लगे। और अब जो है समय कम है तो हम कम ही क्वेश्चन रखेंगे और सारे अच्छे क्वेश्चन रखेंगे, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन देखे कोई फ़ायदा है नहीं। तो मिलते हैं आपसे एक नए प्रैक्टिस सेट के साथ। अपने नंबर कमेंट जरूर कीजिएगा कि कितने नंबर जो है आज के सेट में आपके आ रहे हैं। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। Bye bye.